हेलो दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम लोग unboxing करेंगे इस beetel के landline phone की। इसका मॉडल नंबर है b17। ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया है और इसके लिए मैंने पाँच सौ उनतीस रुपये दिए हैं, ऑलमोस्ट पाँच सौ तीस रुपये आप कह सकते हो। तो ये ब्लैक कलर के आ, कलर में हम लोग हम लोगों ने मंगाया है, लेकिन अगर आप इसके बॉक्स की तरफ देखें तो ये इन कलर्स में भी अवेलेबल है। लेकिन अमेज़ोन पे जब मैं चेक कर रहा था तो मुझे सिर्फ ब्लैक और वार्म ग्रे में ही अवेलेबल मिला, तो मैंने ब्लैक कलर मंगाया है। इसके लिए मैंने पाँच सौ तीस रुपये दिए हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, और मॉडल नंबर आप देख सकते हो b17। तो beetel एक बहुत, बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है, खास करके इंडिया में, और मोस्टली अगर आप, आपके पास घर में phone होगा तो ज़्यादातर beetel कंपनी के ही आपको phone मिलते हैं। अगर आपने रिसेंटली bsnl का कनेक्शन लिया, वैसे तो ज़्यादा लोग अब लेते नहीं हैं, पर अगर अभी लिया है तो ज़्यादातर beetel का ही phone आपको वो लोग देते हैं। देख सकते हो आप कैसा देखने में लगता है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। सो फटाफट से इसको खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर आपको मिलता है क्या है। एक बार से डब्बे के ऊपर जो इन्होंने फ़ीचर्स लिखे हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें आप जो, जो बेल बजती है जब आपको कोई कॉल करता है तो उसकी वॉल्यूम आप एडजस्ट कर सकते हो। एक और चीज़ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, वो है एक एलईडी। तो एलईडी भी आपको इसके ऊपर मिलती है, जिससे आपको पता चल जाता है कि phone आपका चल रहा है या नहीं चल रहा है। phone आता है, किसी का phone आता है, रिंग बजती है तो भी एलईडी जलबुझ जलबुझ होती है। और आप इसमें एल, जो आपकी रिंग बजती है उसकी वॉल्यूम भी कंट्रोल कर सकते हो। काफ़ी सारे phone में वॉल्यूम कंट्रोल नहीं कर पाते हो, इसको आप डेस्कटॉप पे ऐसे रख सकते हो और वॉल माउंट पे भी कर सकते हो। और इसमें टोन पल्स सेटिंग है, रिडायल का फंक्शन है और म्यूट का बटन भी है। तो उसको फटाफट से खोलते हैं और देखते हैं अंदर से कैसा लगता है और क्या-क्या इसके अंदर हमको इसमें मिलता है। तो ये देख आप देख सकते हो डब्बा बिल्कुल अब खाली हो गया है, इसके अंदर अब कुछ बचा नहीं है। इसको साइड में रख देते हैं और अपना phone निकालते हैं। एक चीज़ इसके अंदर एक छोटा सा पैम्पलेट हमको मिला है, इसको मैं देख लेता हूँ। तो पैम्पलेट में इसमें आपको एक साल की वारंटी इसके ऊपर लिखी हुई है from the date of purchase. Claim करने के लिए मुझे लगता है आपको इनके सर्विस सेंटर पे कॉल करना पड़ेगा। एनीवेज इसको मैं साइड में रखता हूँ और इसकी पॉलीथीन भी निकाल लेते हैं साइड में। और ये भी ये हमारा ट्रांस रिसीवर है, इसको भी साइड में रखते हैं। ठीक है, तो phone हमने निकाल लिया और अंदर से phone कुछ ऐसा दिख सकता है। आप देख सकते हो नॉर्मल phone का सेटअप है, यह आपका रिसीवर है और ये आपकी बेस है। तो ऊपर की तरफ आप देख सकते हो beetel का लोगो है और beetel लिखा हुआ है। प्रॉपरली आपके जैसे कि बटन होते हैं वैसे ही बटन दिए गए हैं। इसमें आपको म्यूट का बटन, पॉज का बटन, फ्लैश का बटन और रीडायल का बटन मिलता है। और जब बेल बजेगी तो एलईडी भी आपकी फ्लैश करती है, तो आपको इजीली पता चल जाता है कि किसी का कॉल आ रहा है। कई बार हो जाता है कि रिंग नहीं बजती है, फिर भी आप उसको एलईडी को देखकर पता कर सकते हो। ये आपको नॉर्मल कॉयल स्टाइल केबल है जो आपकी रिसीवर को, आपके रिसीवर को आपके बेस से कनेक्ट करती है। और पीछे की तरफ देखें तो आप देख सकते हो ये हमारा कनेक्शन है।
ये वाली केबल आपके जो bsnl का या कोई और आपने landline connection लिया है उसमें ये वाली वायर आप कनेक्ट करोगे। इसकी लेंथ अभी हम लोग मेजर करेंगे। और सबसे बढ़िया बात इसमें यह है कि इसमें अंदर आपको जो आपकी जो रिंगर की वॉल्यूम है आप एडजस्ट कर सकते हो। तो अगर मैं आपको प्रॉपरली साइड में करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि इसमें अब जो रिंगर की वॉल्यूम है वो आप लो, मिड और हा-, हाई कर सकते हो। अभी हाई पे सेट है तो आप इसको मिड पे कर सकते हो, लो पे कर सकते हो। बहुत से, अ, phone में ये सुविधा नहीं होती है, तो अगर रात को किसी का phone आता है तो बहुत हल्ला मच जाता है phone से, या फिर काफ़ी लोगों को अच्छा नहीं लगता है कि phone की आवाज़ बहुत तेज़ आए, क्योंकि कुछ लोग काफ़ी phone की आवाज़ से काफ़ी लोग डर जाते हैं। ये मैंने खुद भी नोटिस किया है काफ़ी लोगों के घर में। तो लोग यूजुअली phone की वॉल्यूम कम करना पसंद करते हैं, तो ये आप इस phone में कर पाओगे। आपको मोड मिलते हैं टोन और पल्स, अगर जो भी आप इस्तेमाल करना चाहो आप कर पाओगे। इसको माउंट करने के लिए आपको दो, अ, की होल मिलते हैं, अ, जिसकी हेल्प से आप लोग इसको, अ, नेल्स की मदद से वर्टिकली किसी भी वॉल पे टांग पाओगे इस तरीके से ऊपर की तरफ से। और इसको यूजुअली मैं जो इस्तेमाल करूँगा इसको बेस पे ऐसे रखूँगा। और रिसीवर की बात करें तो यहाँ पे एक आपको नॉच मिलता है, तो अगर आप इसको वर्टिकली, वर्टिकली लगाने वाले हो तो ऐसे लग जाएगा और आपका इजीली ये बाहर की तरफ को नहीं गिरेगा। ज़्यादा टेढ़ा कर दोगे तो ये गिर भी सकता है, पर इतनी आसानी से गिरेगा नहीं। ये काफ़ी सारे phone में रिमूवेबल होता है, लेकिन इस phone में इन्होंने पहले से ये फिक्स कर रखा है, तो ये भी है। ये थोड़ा सा हैवी है, हैवी इसलिए ताकि इजीली आपका ये कॉल हैंग आप कर पाओ। ऐसी इसकी आवाज़ है जब इसको रखते हैं। अब फटाफट से मैं क्या करता हूँ, इस phone की लेंथ को मेजर कर लेता हूँ और इसकी केबल की लेंथ को भी हम लोग मेजर करेंगे। तो मेरे पास एक सिंपल सा टेप, मेजरिंग टेप। तो सबसे पहले इसकी मेजर करते हैं हम लोग थिकनेस, कि कितना थिक है phone. तो आप देख सकते हो तकरीबन 12 से 13 सेंटीमीटर जितना थिक है। और इस phone की लंबाई की अगर हम देखें तो आप देख सकते हो एग्जैक्टली ऑलमोस्ट बिल्कुल एग्जैक्टली 20 सेंटीमीटर के करीब आ रहा है। और इसकी मोटाई की बात करें तो मोटाई आप देख सकते हो तकरीबन 7 सेंटीमीटर से थोड़ा कम, 7 या 6 सेंटीमीटर हम इसको कह सकते हैं। अब अगर जो आपको जो केबल मिलती है इसके साथ उसकी थिकनेस भी अगर हमको मेजर करनी हो तो वो भी हम लोग इसको खोल लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसको खोल लेता हूँ। ये हमारी वायर खुल गई है। अब मैं क्या करूँगा, एक एंड को इसको मीटर पे लगा दूंगा और दूसरे एंड की तरफ से हम इसको मेजर करना शुरू करेंगे।
तो आप देख सकते हो तकरीबन एक सौ इक्यासी, एक सौ बयासी सेंटीमीटर के तकरीबन ये हमको मिल रही है, यानी कि दो मीटर से दो मीटर से थोड़ा सा छोटा हमको ये मिल रहा है। यहाँ पे हमारा 200 सेंटीमीटर तो दो मीटर होता है, तकरीबन ऑलमोस्ट दो मीटर से थोड़ा सा छोटा है, तो केबल की लेंथ भी काफ़ी अच्छी है। तो ये तो हो गई केबल की लेंथ। अब फटाफट से हम इसको लगा लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसको वापस लगा लेता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे आपका ये लगेगा, ये लग गया। और दूसरा एंड जो है आपका लगेगा जहाँ पे आपका bsnl का कनेक्शन या फिर आपका कोई भी landline connection है वो आपको दिया गया होगा। तो इसको मैं फटाफट से लगा के देखता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ ये आपको कैसे कनेक्ट करेंगे। इसकी रिंग भी आपको दिखाऊंगा कि लो लेवल पे कैसी वॉल्यूम है, मिड लेवल पे कैसी वॉल्यूम है और हाई, बिल्कुल हाई वॉल्यूम पे कैसी रिंग इसकी बजती है। तो ये हम लोग हम कनेक्ट करके देखते हैं।
तो इस तरीके का बॉक्स आपके घर में होगा जिसमें आपका landline का कनेक्शन आ रहा होगा। इसमें मैंने अपना ये phone कनेक्ट कर दिया है। अब देखते हैं कि phone चला है या नहीं चला है।
तो phone कनेक्ट हो गया है और अब मैं इसकी आपको वॉल्यूम सुना देता हूँ कि बेल इसकी कैसी बजती है। तो अगर मैं आपको नीचे की तरफ दिखाऊँ तो आप देखोगे तो अभी जो सेटिंग हो रखी है वो हाई पे हो रखी है। तो अभी हाई पे रहने देते हैं। मैं अपने phone पे कॉल मिलाता हूँ तो आप सुन पाओगे कैसी इसकी आवाज़ है बेल की। तो आप सुन सकते हो ऐसी इसकी आवाज़ है। अभी हाई पे है, मैं इसको मिडल पे कर देता हूँ। ये मिडल पे है, मैं अभी phone से एक फीट की दूरी पर हूँ और ये लो पर है। ये लो है, लो काफ़ी कम है, मुझे नहीं लगता लो पे ज़्यादा लोग रखेंगे। मिडल पे दोबारा से दिखा देता हूँ, ये मिडल है। वापस हाई पे करते हैं, ये हाईएस्ट सेटिंग है। और आप देख सकते हो जब कॉल आ रही है तो आपको लाइट भी जलती दिख रही है ताकि आपको पता चल जाए कि कॉल आ रहा है। हेलो। और बात करें इसकी कॉल क्वालिटी की तो कॉल क्वालिटी काफ़ी ठीक ठाक है। मुझे रिसीवर की जो वॉल्यूम है थोड़ी सी मेरे को कम लगी और जो phone मेरे पास पहले थे उनसे अगर कंपेयर करूँ तो, लेकिन ओवरऑल ठीक ठाक क्वालिटी है। पाँच सौ तीस रुपये में टोटल phone आया है तो मुझे ज़्यादा बुरा ये नहीं लगा है। तो ये था मेरा वीडियो beetel का b17 का वीडियो। ओवरऑल phone अच्छा है, पाँच सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रुपये के अंडर में ठीक ठाक phone है। अगर आपका phone ख़राब हो गया है तो आप इसको ज़रूर मंगा सकते हो। एक चीज़ है मैं जो ज़रूर दोबारा बोलना चाहूँगा कि मेरे को रिसीवर की वॉल्यूम थोड़ी सी कम लगी है। हो सकता है मुझे लगा हो, लेकिन मुझे थोड़ी सी इसकी रिसीवर की वॉल्यूम कम लगी है। ओवरऑल ठीक है। रिंगर की वॉल्यूम आप चेंज ऊपर नीचे कर सकते हो, कॉलर आईडी इसमें नहीं मिलता है। तो ये था छोटा सा वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए हैप्पी बर्थडे टू यू।